हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे कि परीक्षा में अंकों का Normalization kaise kiya jata hai। और दोस्तों एएलपी और टेक्नीशियन में जो Normalization हुआ है उसके आधार पर भी आप लोगों को जानकारी देंगे। और दोस्तों बताएंगे कि आप लोगों का Normalization kaise kiya जाएगा और इस चीज़ की कैसे सावधानी बरतनी है हमको। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करना ना भूलें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों परीक्षा में अंकों का Normalization kaise kiya jata hai और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, इसके बारे में आप लोगों को बताएंगे। यानी दोस्तों आप लोगों का बहुत से एग्जाम होते हैं जो कई दिनों तक चलते हैं। यानी दोस्तों जैसे कि आप समझ सकते हैं, जैसे रेलवे एएलपी का हुआ एग्जाम और रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम हुआ जो कई दिनों तक एग्जाम होती रहती है। और ऐसे में किसी शिफ्ट में इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो किसी शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इसी के विरोध के आधार पर इजी और हार्ड क्वेश्चन जब पूछे जा रहे थे तो बच्चे का विरोध था कि इस मेरे शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं और दूसरे शिफ्ट में सरल क्वेश्चन यानी इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसी का विरोध को लेकर यह सिस्टम को चालू किया गया, यानी इस सिस्टम को लागू किया गया। यानी तब से Normalization सिस्टम की शुरुआत हो गई जो आपको रेलवे एएलपी टेक्नीशियन में भी देखने को मिली और आप लोगों को रेलवे ग्रुप डी में भी देखने को मिलेगी। उसके बाद समझते हैं Normalization kaise kiya jata hai। यानी दोस्तों सबसे पहले Normalization में जिस शिफ्ट में इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जिस शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके आधार पे होता है। यानी दोस्तों अगर आप लोगों का शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं और बच्चे जो है 70 मार्क्स तक ही बना पाए, यानी 70 मार्क्स ही आप लोगों का अटेम्प्ट कर पाए क्योंकि क्वेश्चन बहुत हार्ड था, तो आपका 70 मार्क्स ही 100 मार्क्स माना जाता है। अगर किसी शिफ्ट में इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं और बच्चे 100 में 100 बना लिए और तो, तो उस क्वेश्चन की तुलना आपका जो इजी क्वेश्चन था उस हार्ड क्वेश्चन की तुलना में किया जाता है। यानी उस समय आप लोगों का 100 मार्क्स 70 मार्क्स के बराबर हो जाता है, यानी इक्वल कर दिया जाता है। यानी हार्ड क्वेश्चन 70 मार्क्स और इजी क्वेश्चन 100 मार्क्स दोनों इक्वल हो जाता है, उसी के आधार पर Normalization किया जाता है। ठीक इसी प्रकार जैसे आप लोगों का शिफ्ट वाइज एग्जाम होती है, group shift 1, shift 2, shift 3, और कोई बच्चा उम्मीदवार 60 ला दिए या 50 ला दिए या 45 ला दिए या 65 ला दिए या 55 ला दिए, उसी के आधार पर शिफ्ट 2 में कोई बच्चे 100 ला दिए, 100 ला दिए, 70 ला दिए, 90 ला दिए और 85 ला दिए। तो दोस्तों इन सभी बच्चों का औसत किया जाता है और शिफ्ट वाइज का औसत करके दोनों का अंतर किया जाता है। उसके बाद जो Normalization marks बढ़ती है उसी के आधार पर आप लोगों को नाम मार्क्स बैठाया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोग अभी समझ गए होंगे और ज़्यादा डिटेल में आप लोगों को समझने की ज़रूरत भी नहीं है। बस इतना जानें कि आप लोगों का इजी जो क्वेश्चन होता है और हार्ड क्वेश्चन जो होता है उसकी तुलना किया जाता है और उसी के आधार पर Normalization किया जाता है। तो चलिए एएलपी और टेक्नीशियन का कुछ, कुछ डिटेल हम आप लोगों को देते हैं।
जैसे कि दोस्तों हमने बहुत सारे क्वेश्चन यानी रेलवे एएलपी और टेक्नीशियन के Normalization marks देखे हैं और उसी के आधार पे, अपनी आधार पे आप लोगों को बताएंगे कि आप लोगों को क्या-क्या इसमें ज़रूरत होती है और क्या-क्या आप लोगों को इसे दूर करना है। यानी दोस्तों एक बच्चे टोटल अटेम्प्ट जो किए थे 70 यानी 75 क्वेश्चन का पेपर हुआ था, जिसमें 70 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर दिए, जिसमें उनका करेक्ट जो हुआ था 26 क्वेश्चन करेक्ट हुआ था और रॉन्ग जो था सबसे अधिक 43 हो गया था। और उसमें से एक क्वेश्चन जो था आपका वह क्वेश्चन गलत कर दिया गया था, यानी सभी बच्चों का उस पेपर के दिन एक क्वेश्चन को ही रॉन्ग कर दिया गया था, यानी उस समय एक चौहत्तर ही मार्क्स उस पेपर में ऐड किया गया था, यानी टोटल 74। उसके बाद जो वन बाय थर्ड काट के उनका आया था ग्यारह पॉइंट छः छः, यानी दोस्तों एक जो क्वेश्चन आप लोगों का बच जाता है उसे इसमें ही ऐड किया जाता है। यानी आप लोग जैसे रेलवे ग्रुप डी में आपका किसी शिफ्ट में 4, किसी शिफ्ट में 3 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें आप लोगों का आंसर की नहीं दिया होगा, तो उस क्वेश्चन पे आप लोग अपना मार्क्स ऐड कर लेंगे। उसके बाद Normalization marks करने के बाद इनका 21 पॉइंट कुछ मार्क्स आया, जो इनका रिजल्ट नहीं बन पाया, लेकिन इनका जो सबसे अधिक निगेटिव गया था उसका भी प्रभाव इसमें देखने को मिला। और दोस्तों हम एक ही को एक आंसर शीट के आधार पे नहीं बोल रहे हैं, हम कई आंसर शीट के आधार पे बोल रहे हैं कि अगर आप लोग निगेटिव अधिक किए हैं तो आप लोगों का Normalization marks में अधिक मार्क्स बढ़ने की उम्मीद ना रखें। अगर आप लोगों ने कम निगेटिव किए हैं तो आप लोगों का Normalization marks में कुछ फ़ायदा मिलता है। और दोस्तों इसका प्रभाव तो क्वेश्चन शिफ्ट पे भी पड़ता है, लेकिन निगेटिव मार्क्स पर भी इसका प्रभाव पड़ते हमने देखा है और आप लोग भी देख रहे हैं। यानी दोस्तों ये स्टूडेंट जो है सत्तावन क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, टोटल करेक्ट इनका 36 हुआ और रॉन्ग क्वेश्चन 21, इनका एक क्वेश्चन जो रॉन्ग था, टोटल 74 मार्क्स पे एग्जाम लिया गया। उसके बाद इन, इनको 29 आया, यानी पहले 28 आया हुआ था और एक मार्क्स इसमें जोड़ दिया गया तो 29 मार्क्स हो गया। उसके बाद Normalization marks की बात करें तो इनका 40 पॉइंट कुछ कुछ मार्क्स हो गया, यानी इससे पहले वाले क्वेश्चन, इससे पहले वाले जो आप लोगों को दिखाए हैं इसकी अपेक्षा इन्होंने निगेटिव कम किया है, जिसके माध्यम से इनका जो है मार्क्स बढ़ा हुआ दिख रहा है। यानी दोस्तों मार्क्स जो होता है इन्हीं सभी बातों को ध्यान पे रख के मार्क्स बढ़ाया जाता है। और दोस्तों आप लोग आप समझ गए होंगे, उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों आगे की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहे और अभी भी आप लोगों को कुछ मन में डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thank you watching for video.